हेलो एवरिवन वेल्कम टो वर योट्यूब चैनल अंस्टॉपइबल इंजिनियर्स तो यहां पर SSC स्टैनोग्राफर को लेकर कुछ डाउट्स हैं वो मैं पर क्लिर करना चाहूंगा यहां पर आज किस वीडियो में बस आपको लास तक देखना होगा वीडियो को सबसे पहल आपको SSC स्टैनोग्राफर ग्रेड सीडी की एक्जाम की प्रप्रप्रेशन करवाएंगे बट अगर स्टुट्ट्स कहेंगे तो भी तो ही मैं स्टार्ट करवाऊंगा तो यहां पर कहीं सारे स्टुट्ट्स ने कहा था कि हां हम प्रप्रप्रशन करना चाहते हैं आप स्ट पता है कि इस चीज़ को ध्यान रखना पहले कि आपकी जो एक्जाम होगा ना वह आपका एक्जाम मॉन्थ में होगा मतब मार्च एंडिंग तक पाइग एक्जाम चलेगा 31 मार्च को भी आपका एक्जाम होगा इतना आपको क्लिर हो गया अब यहां पर सबसे पहले डाउट यही है जो करी सबसे दाद मेरे पास आई वह यही चीज़ को लेकर आई है तो देखो यहां पर आपको सारी बेसिक सी चीज़ें यहां भी डिसकस नहीं करेंगे यह सब कुछ हम पहले ही डिसकस कर चुके हैं हम चलते हैं पर एड्युकेशनल क्वालिफिकेशन की तरफ वहा हम चलते हैं कि लृट इससे पहले पहले चाहिए जो लास्ट इसका मतलब आप अप्लाई कर सकते हो यहां पर किसी और सर्टिफिकेट के ज़रूरत नहीं आपको इतना होगा कि जब आपका एक्जाम होगा ना और फीस के बार में बताव चुका हूँ लेडिकों के लिए किसी तरह की फीस नहीं है और बागी कुछ और काई टेकर इसके फीड नहीं है तो मैक्सिमम फीस यहां पर है ना वह 100 रुपीस यहां पर रखे गई है यहां पर बस इतना है कि अगर आप CBT 1 क्लियर करते हो मतलब ज करती है कि क्या आपको स्टेनोग्राफी आप सीख सकते हो तो सीखने तो कोई भी सीख सकता है बट कंडिशन यह रहती है आपके पास टाइम भी नफ है आपको स्टाइम बहुत ज़्यादा अभी में काना चाहूंगा देखो यहां पर अगर आप अब अक्तूबर का मन्त चल का मन्त हो जाएगा और मानके जो स्किल टेस्ट होगा आपको जून के मन्त में होगा तो भी एक दो तीन चार पांच छे साथ आट महीने का टाइम आपके पास है अगर नवंबर के फर्स्ट तरी अपना बैस साट कर तो स्टैनोग्रा तब यह बनती है कि आप आपके नाउन को फूलफिल कर सकते हैं ऐसा ना हो क्योंकि मुझे इसकी नॉलेज नहीं है स्टैनोग की मुझे सिर्फ इतना पता है कि शौटन रहता है और प्रेक्टिस खूब करने पड़ती है इसमें आपका जो कोल्तियों की मेरा भी एक फ्रेंड है यहांपर जो स्टैनोग का काम कर र वरना अप्लाई करने को कोई बेनिफट नहीं है कि अगर बताने की कोशिश कर रहो क्योंकि मुझे सीज़ की नॉलेज नहीं है आप सिर्फ इतना पता करना कि 7-8 मेंट करना तो यह आप इसके एक्जाम की प्रप्रेक्षिन करना तो है आप इसके लिए एप अप्र आपकर तो ठीक है यह जो मेज़र दो था आपका डाउट वगरा था वो यही था इसीच को लेकर था अभी भी किसी तरह का डाउट होगा ना आप वीडियो के कमेंट सेक्शन में बताना बस मुझे यह देखना है कि इसके बाद भी कितने स्टूइन या पर इसकी प्रप्रेशन करना उसके एक और वीडियो के अब करना करने साथे है अब भी अगर आप इस इक्शाम के प्रप्रेशन करना चाहाते हैं तो वीडियो के कमेंट सेक्शन में बताना फिर में यह चाहते हैं बिना कर आपके सामने आएंगे किसी भी तरह का डाउट होगा तो फिर से बलूँगा कमेंट सेक्षिन में जरूर पूछना हमारे टेलीग्राम वगर आप सब्भी को पता ही है जेकले टेस इंफो के नाम से है वहाँ पे जाएकर जॉइन कर सकते हो थैंक यू जाए हिंद